सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। RPF constable एसआई की नई भर्ती आ चुकी है और बहुत सारे बच्चे इसके फॉर्म को इसलिए अप्लाई नहीं कर रहे हैं क्योंकि दोस्तों इसमें पोस्ट की संख्या बहुत ज़्यादा कम निकाली गई है। तो अगर पोस्ट की बात करें तो 4600 प्लस पदों पे ही वैकेंसी निकाली गई है। तो मेरे दोस्त उन सारे बच्चों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। रेलवे की जो वैकेंसी निकाली गई है RPF constable एसआई की, ये वैकेंसी इंक्रीज होने वाली है और जो वैकेंसी 4600 प्लस पदों पे है वो वैकेंसी इंक्रीज होके 12000 प्लस पदों पे होने वाली है। रेलवे मंत्री का बहुत बड़ा बयान निकल के सामने आ रहा है और एग्जाम डेट क्या रहेगा इन सब की जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। फिक्र ही क्या है बात, जब Sourav Mishra inform YouTube channel है आपके साथ आपका भाई है ना, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। तो मैं दोस्त वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि सौरभ भाई RPF constable और एसआई की भर्ती की एग्जाम की तैयारी हमें कैसे करनी चाहिए। तो दोस्तों इसको मैंने तीन स्टेप में डिवाइड किया है। फर्स्ट स्टेप में आपको क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, चैप्टर और टाइप वाली बुक से मैथ, रीजनिंग और सामान्य अध्ययन की ये जो तीन बुक आती है इससे हमारे बेसिक को स्ट्रांग बनाना है। और इसके बाद हमें क्या करनी है, हमारे जो जीके की थ्योरी वाली बुक है इससे एटलीस्ट पर डे एक चैप्टर को कवर करना है और 100 क्वेश्चन हमें याद करनी है। जैसे ही हम इसका 100 क्वेश्चन याद करेंगे और उस क्वेश्चन को उसके बाद हमें प्रैक्टिस भी करना है, तो प्रैक्टिस के लिए हम सामान्य अध्ययन की जो सत्ताईस हजार फैक्ट वाली बुक है इससे दोस्तों हम प्रैक्टिस कर सकते हैं। और पूरा सिलेबस को हमें कंप्लीट करना है 50 से लेकर 45 दिन के भीतर। जो दोस्तों हमारे एडवांस लेवल के स्टूडेंट है वो 30 से 35 दिन के अंदर ही पूरा अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। जैसे ही दोस्तों आपने पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लिया, इसके बाद आपको लगानी है पीवाईक्यू। पीवाईक्यू क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। ये दोस्तों आपके एसआई के भी बुक आ जाती है और यहाँ पे कांस्टेबल के भी बुक आ जाती है। ये चारों बुक से दोस्तों आपकी तैयारी करनी है। अगर आप कांस्टेबल के फॉर्म अप्लाई किए हो तो अपने कांस्टेबल के पीवाईक्यू लगा लगाओगे, और अगर आपने एसआई के लिए अप्लाई किया है तो अपने एसआई की पीवाईक्यू लगाओगे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होता है। और पीवाईक्यू लगा के 10 से लेकर 12 दिन के अंदर पूरा पीवाईक्यू को खत्म कर देना है। और जो भी पीवाईक्यू में आपका डाउट होगा, ठीक है, वो आपके थ्योरी वाली जो बुक है उससे दोस्तों आपका डाउट कवर करना है। और जब आपके लास्ट टाइम में प्रिपरेशन होगी उसमें क्या करना है, आपको मिक्स प्रिपरेशन करना है। लास्ट टाइम में आपको सबको पता है ज्यादातर पीवाईक्यू लगाने से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पैटर्न का नॉलेज होता है और हमारे सिलेक्शन में और हम पास पहुंच जाते हैं। पीवाईक्यू लगाना है, जो डाउट होगा वो थ्योरी वाली बुक से कवर करना है। और दोस्तों ऐसे ही हमें तैयारी करनी है लास्ट प्रिपरेशन पे, और हमारे RPF constable एसआई की भर्ती में आराम से दोस्तों हम सिलेक्शन ले पाएंगे ये सारे बुक के जरिए। और दोस्तों ऐसे हम तैयारी करेंगे तो हमारा कंफर्म सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये सारे बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप इस बुक को परचेस कर सकते हो और RPF constable एसआई की भर्ती में अपना दोस्तों सिलेक्शन पक्का कर सकते हो। Then दोस्तों अब चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर ही, कैसे वैकेंसी इंक्रीज होगी RPF constable एसआई की और कैसे हम सिलेक्शन ले सकते हैं। तो ये बुक दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसका लिंक, वहां से आप इस बुक को परचेस कर सकते हो। Then दोस्तों हम लोग बात करते हैं अब RPF constable एसआई की भर्ती और वैकेंसी कैसे इंक्रीज होगा। Then दोस्तों RPF constable एसआई की जो नई भर्ती आई हुई इसमें पोस्ट की संख्या कैसे इंक्रीज होगी। सबसे पहले आप रेलवे मिनिस्टर का यह बयान सुनिए।
रेलवे की चाहे छोटी से छोटी कोई भी अगर पोस्टिंग निकलेगी तो उसमें हमेशा ज़्यादा संख्या आएगी।
इसमें दोस्तों रेलवे मिनिस्टर ने साफ साफ कहा है कि जो पोस्ट की संख्या स्टार्टिंग में, भले ही रेलवे की जो भी वैकेंसी आ रही है, पोस्ट की संख्या भले स्टार्टिंग में कम हो, लेकिन बाद में पोस्ट की संख्या बढ़ाई जा सकती है। जैसे कि दोस्तों आपको पता है RPF Constable एसआई की नई भर्ती में 4600 प्लस पोस्टों में वैकेंसी आई हुई है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अगर वैकेंसी 4600 प्लस पोस्टों पर है तो वैकेंसी इंक्रीज नहीं हो सकती है, वैकेंसी डेफिनेटली इंक्रीज हो सकती है। अगर दोस्तों हम लोग आरटीआई रिपोर्ट की बात करें जो दोस्तों आपके 2023 में पब्लिश किया गया था और संसद में दोस्तों बताया गया था कि अप्रोक्स रेलवे में 2 लाख प्लस वैकेंसीज खाली हैं, जिसके ऊपर बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट लिया जाएगा। और दोस्तों ये सारे जोन की भी जानकारी दी गई थी। अगर इस सारे जोन वाइज हम लें कि रेलवे की जितनी वैकेंसीज खाली हैं तो दोस्तों उसमें बहुत सारी वैकेंसीज खाली हैं, चाहे वो ग्रुप डी में हो, चाहे वो दोस्तों आपके एनटीपीसी में हो, चाहे RPF Constable एसआई की भर्ती में हो। तो रेलवे की तरफ से निकल के सामने आया था कि RPF Constable एसआई में अप्रोक्स बारह हजार प्लस पोस्ट वैकेंसी खाली है और जिसमें खाली नौ हजार पोस्ट तो आपके कांस्टेबल के लिए है। बट अभी जब वैकेंसी आई है तो कांस्टेबल के लिए 4200 प्लस पोस्टों पे ही भर्ती आई हुई है। तो दोस्तों डेफिनेटली ये भर्ती को इंक्रीज किया जाएगा और अप्रोक्स कांस्टेबल के पोस्ट जो आपके 4600 हैं ये बढ़ के आपके 9000 प्लस पोस्टों पे हो जाएंगे और एसआई की जो वैकेंसी निकाली गई 400 प्लस पदों पे, ये भी आपके इंक्रीज होते हुए आपको बहुत ज्यादा देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों अभी वैकेंसी इंक्रीज हो क्यों नहीं निकालेगी, तो रेलवे के पास प्रॉपर डेटा ही नहीं है अभी हाल फिलहाल में किस जोन में कितनी कितनी वैकेंसी खाली है। और आपको पता है सर पे इलेक्शन है, इसीलिए जबरदस्ती RPF Constable एसआई की वैकेंसी को निकाल दिया गया, वरना ये वैकेंसी अभी नहीं आती, ये वैकेंसी और थोड़े दिन के बाद रिलीज की जाती। बट अभी सर पे इलेक्शन है, इसी के चक्कर गवर्नमेंट ने फटाफट वैकेंसी को रिलीज कर दिया। और दोस्तों अभी भी अपडेट चल रहा है, कौन से जोन में कितनी वैकेंसी खाली है, डेटा कलेक्ट किया जा रहा है। जैसे ही ये डेटा रेलवे के पास प्रॉपर कलेक्ट हो जाएगा तो रेलवे उस वैकेंसी को इंक्लूड कर देगा और हो सकता है जो आपकी वैकेंसी है RPF Constable की, ये 12000 प्लस पोस्टों में आपको देखने को मिल सकती है, पूरे पूरे चांसेस है। और अगर नहीं देखने को मिलती है तो ये जो आपकी नेक्स्ट वैकेंसी आएगी उसमें ऐड होगा, बट पूरा 90% चांस है कि आपकी वैकेंसी को ऐड कर दिया जाएगा और जो आपकी ये 4600 प्लस पोस्टों पे है ये आपके 12000 प्लस पोस्टों पे हो जाएगी। होगी तो ये इंक्लूड कब तक हो सकता है, तो ये दोस्तों आपके जून के बाद ही होगा, क्योंकि आप सभी को पता है जून 4 तारीख तक आपके इलेक्शन चलने वाले हैं। तो जून 4 तारीख के बाद ही अगर वैकेंसी इंक्रीज होना होगा तो डेफिनेटली ये वैकेंसी इंक्रीज हो जाएगी। ये वैकेंसी इंक्रीज होकर 12000 प्लस पोस्टों पे भी हो सकती है और 9000 प्लस पोस्टों पे वैकेंसी जा सकती है इंक्रीज होके। तो पूरे पूरे चांस है वैकेंसी इंक्रीज होने के। और ये मैं नहीं, रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव खुद ही बोल रहे हैं कि स्टार्टिंग में भले वैकेंसी कम निकाली जाए, पर बाद में जैसे जैसे अपडेट पता चलते जाएगा कि किस जोन में कितनी कितनी वैकेंसी खाली है, प्रॉपर डेटा मिलते जाएगा, वैसे ही वैकेंसी को इंक्रीज किया जाएगा। वो दोस्तों खाली आपके RPF Constable की ही नहीं, बाद में और जितनी वैकेंसी निकाली है सारी वैकेंसी की बात कर रहे थे कि रेलवे के ऑल टोटल वैकेंसी आप सभी को पता है और सब वैकेंसी आरआरबी के अंडर में ही आती है। तो बात बाकी दोस्तों ये जानकारी हो गई। अब लोग बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि एग्जाम डेट हमारा RPF Constable एसआई की नई भर्ती का क्या रहेगा। तो मैं दोस्त मैं आपको बता दूं जो आपके RPF Constable एसआई की नई भर्ती का एग्जाम डेट रहेगा वो आपका दोस्तों कब तक रहने वाला है। तो दोस्तों आपका जो एग्जाम होगा वो सितंबर महीने में कंडक्ट कराया जा सकता है। सितंबर महीने में RPF Constable एसआई की नई भर्ती का एग्जाम हो सकता है, बहुत ज्यादा चांसेस हैं सितंबर महीने में होने के। और सितंबर इसका दोस्तों डेट निकल के सामने आ रहा है RPF Constable एसआई की भर्ती का एग्जाम डेट। अब सितंबर महीना क्यों निकल के सामने आ रहा है तो मैं दोस्तों बता दूं, सितंबर महीने में क्योंकि उस टाइम पे आपका इलेक्शन भी खत्म हो जाएगा और अभी दोस्तों पूरा पूरी प्रेशर है गवर्नमेंट है कि जितनी जल्दी जल्दी वैकेंसी को क्लियर किया जाए उतना अच्छा है। तो हो सकता है सितंबर महीने में RPF Constable एसआई की नई भर्ती का एग्जाम कराया जाए। अभी आपके पास अच्छा खासा टाइम है तैयारी करने के लिए, पढ़ाई करने के लिए। लेकिन दोस्तों आपके जो RPF Constable एसआई की नई भर्ती का एग्जाम होगा, पूरे चांस है कि सितंबर महीने को कंडक्ट कराया जाएगा। अब बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि क्या कटऑफ बहुत ज्यादा हाई चल जाएंगे, तो मेरे दोस्त ये तभी पता चलेगा जब ये पता चलेगा कि ऑल टोटल जितने भी दोस्तों ऑल इंडिया की वैकेंसी है इसमें कितने बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया है, तो कट ऑफ क्या जा सकता है। देखिए दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो प्रीवियस ईयर में जोन वाइज वैकेंसी निकाली जाती थी, आप ये जोन सब देख सकते हैं, लेकिन इस ईयर में जोन वाइज वैकेंसी नहीं निकाली गई है। तो आप जनरल पकड़ लो, अगर दोस्तों आप 95 से लेके 100 के बीच में नंबर ले आ रहे हो तो RPF Constable एसआई की भर्ती में आप आराम से सिलेक्शन ले सकते हो, चाहे कांस्टेबल हो के पोस्ट पे आओ, चाहे दोस्तों आप एसआई के पोस्ट पे आओ। 95 से 100 नंबर में पक्का सिलेक्शन है। और आपको पता है रेलवे में नॉर्मलाइजेशन बहुत खतरनाक होता है, नॉर्मलाइजेशन में 10 से लेके 20 नंबर तक बढ़ जाते हैं, इतना डेंजर नॉर्मलाइजेशन होता है। तो मेरे दोस्त परेशान नहीं होना है। और बात बाकी जो भी आप प्रीवियस ईयर का कट ऑफ देख रहे हो ये नॉर्मलाइजेशन के आधार पर ही दिया गया है। दोस्तों ये चीज आपको याद रखना है। तो वैकेंसी इंक्रीज होने वाली है, पूरी संभावना है। और आपकी जो कट ऑफ होगी वो आपके 95 से लेकर 100 के बीच आप नंबर रखोगे तो पक्का सिलेक्शन हो जाएगा। कट ऑफ इससे भी कम जा सकती है क्योंकि अभी जोन वुज कुछ नहीं है, ऑल ओवर इंडिया में दोस्तों आपको एक ही कट ऑफ देखने को मिलेगा। अब RPF Constable एसआई की भर्ती में कितने बच्चे फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, जब इसका डेटा निकल के सामने आएगा तो हम लोग प्रॉपर इन्फॉर्मेशन आपको दे पाएंगे। हाल फिलहाल में मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है एग्जाम डेट को लेकर और वैकेंसी इंक्रीज होगा ये एस ने खुद कहा है। तो आप दोस्तों इंतजार करिए, जून के बाद आपकी वैकेंसी इंक्रीज होने की पूरी संभावना है और ये वैकेंसी आपको इंक्रीज होते हुए दिख जाएगी। जो अभी पोस्ट की संख्या अप्रॉक्स आपके 4600 प्लस है, ये बढ़ के आप देखना 12000 प्लस पदों पे पक्का जाने वाली है, पूरी पूरी संभावना निकल के सामने आ रही है। तो मैंने आपको ए टू जेड सारी जानकारी दे दी है। बाद में अगर कुछ भी डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप मुझे कमेंट कर सकते हो। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत, जय जगन्नाथ।